Hello guys, welcome back to my new videos. बात करेंगे हम NIFTY 50 के बारे में कि किस तरीके से आज का मार्केट टर्नआउट हुआ। हालांकि ट्रेड बनाना आज काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था ऑप्शन बायर के लिए, जितना इजी कल था। कल हमने चार से पाँच बड़े ट्रेड बनवाए थे अपने मेंबर्स को हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट के बैंक निफ्टी के अंदर, बट आज ऐसा हमें देखने को नहीं मिला because market इतना ज़्यादा स्लो था कि आप अगर एक बार एंट्री किए तो बहुत बढ़िया, आप बार बार एंट्री नहीं कर सकते थे मार्केट के अंदर, ये मैं आपको बताना चाहता हूँ। तो सबसे पहले जाएंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप पर एंड मॉर्निंग में मैंने आप लोगों को क्या बोला था उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। ओके, आज ज़्यादा काम नहीं हुआ क्योंकि मार्केट मुझे पसंद नहीं आया तो मैंने ज़्यादा काम नहीं कराया। मार्केट में होता है बड़ा गैप डाउन, बड़ा गैप डाउन होता है तो आपको बताया जाता है विद अ चार्ट कि क्या मार्केट का सपोर्ट है और क्या मार्केट का रेजिस्टेंस है। ठीक है, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, ये, ये आज का दिन है। ओके, जो सपोर्ट रेजिस्टेंस लिखा है वो नहीं बात कर रहा हूँ, वो पुराना है। हमारा मार्केट ओपन होता है पचास हज़ार सात सौ के आसपास, उसके बाद पचास हज़ार पाँच सौ से चार सौ की रेंज में हमारा सपोर्ट था और फिर पचास हज़ार दो सौ की रेंज में हमारा सपोर्ट था। निफ्टी की बात करें तो चौबीस हज़ार दो सौ तीस से दो सौ के बीच में सपोर्ट था, चौबीस हज़ार सौ से एक सौ पच्चीस के बीच में सपोर्ट था। ठीक है, यहाँ पर आपको सपोर्ट देने के बाद आपको बैंक निफ्टी में बताया जाता है कि जब तक हमारा मार्केट पचास हज़ार सात सौ के नीचे सस्टेन ना करे तब तक आप ट्रेड ना लें, और सस्टेन करेगा तो हमारा मार्केट पचास हज़ार पाँच सौ तक आ सकता है, जबकि हमारे मार्केट ने पचास हज़ार पाँच सौ पचास का लो भी मारा, यानी कि डेढ़ सौ पॉइंट हमारे लेवल्स के नीचे तक मार्केट गया पुट साइड में। ये बैंक निफ्टी की बात है। हमने अपने मेंबर को सुबह सुबह पुट साइड में पहला ट्रेड दिया, साठ पैंसठ पॉइंट का ट्रेड बना, लेकिन लोगों ने कैप्चर नहीं कर पाया। उसके बाद मेरी नज़र से कोई ट्रेड बना ही नहीं, तो कोई काम हुआ ही नहीं। ठीक है, हमने वेट किया कि एक बजे के बाद मार्केट में मोमेंटम आए, लेकिन मार्केट अपनी हरकतों से बाज ना आते हुए slow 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 slow. Bank Nifty तो और ही आज बेकार था, निफ्टी फिर भी एटलीस्ट पॉजिटिव डायरेक्शन में कंटिन्यूस बढ़ रहा था। एक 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 क्या बोलते हैं, एक रेड कैंडल बनाता था बीच में एंड then वापस से ऊपर चलना चालू कर देता था। चलिए एक बार यहाँ पे देखते हैं, हमने बैंक निफ्टी में मॉर्निंग में एक ट्रेड प्लान कराया था, लेकिन उसको भी हमने फिर कैंसिल किया। कॉल साइड का ही ट्रेड था। प्रॉब्लम ये थी क्योंकि आज था इसका एक्सपायरी, तो हमारा ट्रेड कहीं यहाँ कहीं पे प्लान था। ठीक है, प्रीमियम डिके की वजह से उसको कैंसिल करना पड़ा। अदरवाइज़ अगर हम कॉल साइड के लिए मॉर्निंग में ट्रेड ले लेते तो फिर ठीक ठाक मोमेंटम हमको मिल जाता है। ये एरिया देखें तो चौबीस हज़ार तीन सौ पचास के आसपास का एरिया है और मार्केट एंड हुआ है चौबीस हज़ार चार सौ पे, पचास पॉइंट। ठीक है, एटलीस्ट अगर कोई होल्ड करता तो लॉस में तो शायद नहीं रहता।
पॉजिटिव में पैसा बना के निकल जाता, ठीक है। मार्केट ने एग्जैक्टली हमारे लेवल्स पे सपोर्ट लिया, जो ये आपको देखने को मिल रहा है सपोर्ट एरिया। मार्केट वहाँ से सीधा ऊपर की तरफ चलता चला गया। मार्केट ने रेजिस्टेंस भी हमारे एरिया पे लिया, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो। तो अब क्या करना है, मार्केट की एक अच्छी बात ये हुई आज कि मार्केट पॉजिटिव में ही गया, मार्केट में बड़ा प्रेशर देखने को नहीं मिला डिस्पाइट इतना बड़ा गैप डाउन। सो ये पहले से इंडिकेशन था क्योंकि कल का मार्केट काफ़ी बढ़िया था, ठीक है। तो आज के मार्केट को साइडवेज होना था, बट आज का मार्केट निफ्टी में साइडवेज टू पॉजिटिव था, बैंक निफ्टी में ऑलमोस्ट साइडवेज सा ही मेरे को फील आया, उसमें तो मुझे पॉजिटिव जैसा कुछ खास नज़र नहीं आया था एटलीस्ट टिल 2 पी एम, ठीक है। उसके बाद छोटा मोटा एक बाउंस करने की कोशिश किया, लेकिन वो भी मार्केट उसके बाद भी साइडवेज होता नज़र आया। निफ्टी पॉजिटिव डायरेक्शन में नो डाउट गया, लेकिन प्रॉब्लम वही है कि पॉजिटिव में गया लेकिन आपको बार बार एंट्री नहीं करने को दिया इसने। कल के लिए इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए क्या रहने वाले हैं, वैसे तो कल फ्राइडे है, Friday market is a trap market according to me, but आज का मार्केट हमारा कुछ खास अच्छा था नहीं, तो हो सकता है कल हमको एक बढ़िया मूव वापस से देखने को मिले मार्केट के अंदर, जिसके लिए हम वेट करेंगे चौबीस हज़ार चार सौ पचास का। हमारे लिए एक इम्पॉर्टेंट क्रूशियल लेवल रहने वाला है चौबीस हज़ार चार सौ पचास का। मार्केट वहाँ से रिवर्स करेगा या मार्केट उसके ऊपर निकल जाएगा। अगर उसके ऊपर निकलता है तो हमको एक ट्रेड प्लान करने का मौका मिलेगा इस एरिया के ऊपर, एंड इस एरिया के नीचे हम वापस से ये लेवल्स के लिए और फिर ये लेवल्स के लिए प्लान करेंगे। टारगेट वन, टारगेट टू, टारगेट कितने हैं ये चौबीस हज़ार तीन सौ अस्सी से चौबीस हज़ार तीन सौ चालीस, तीन सौ पचास। ज़्यादा बड़ा टारगेट नहीं है, बट यस प्लानिंग हमारी यहीं पर ही होगी, तभी हम उसको एग्जीक्यूट कर पाएंगे। अगर हमारी प्लानिंग इसके नीचे होती है तो हमें ये टारगेट और ये टारगेट भी मिल सकते हैं अगर हम होल्ड करते हैं उस केस सिनेरियो के अंदर। और अगर हम कल पॉजिटिव में निकलते हैं तो बहुत ही बढ़िया बात है, हमें ऊपर के अच्छे टारगेट देखने को मिलेंगे, मार्केट वापस से पॉजिटिव होता हुआ नज़र आएगा। ये एरिया इसको माफ़ कर दो, इसमें आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट को आइदर बुलिश आइदर बियरिश होने दो। ऑप्शन बायर का पैसा बनता है जब मोमेंटम आता है। ऑप्शन बायर का पैसा ऐसे में बनता है जब आप कहीं अच्छी जगह पे एंट्री ले लो, ठीक है, अदरवाइज नहीं बनता है। ये चीज़ ध्यान में रखो। और आज तो एक्सपायरी था, तो एक्सपायरी का प्रीमियम जो डिके वो बहुत ही तेज़ हुआ होगा, तो पता नहीं कितना इसके प्रीमियम बड़े होंगे।
वो देखने वाली बात है। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, टेलीग्राम को ज्वाइन, कमेंट सेक्शन में जो पूछना है पूछ सकते हो। टेलीग्राम पर आपको मैंने बता ही दिया कि भैया कैसा क्या था और हमने कब ये चीज़ आपको सुबह ही सुबह बता दी थी कैसे मार्केट टर्नआउट हो सकता है, क्या सपोर्ट क्या रेजिस्टेंस है, किस तरीके से आपको काम करना है। बैंक निफ्टी में भी आपको बता दिया था कि कौन से लेवल्स के नीचे आपको काम करना है, वहाँ से एक बढ़िया डेढ़ सौ पॉइंट का फॉल देखने को भी मिला था और उसके बाद हमें कुछ देखने को नहीं मिला पूरे दिन। Thank you so much, मिलते हैं बैंक निफ्टी के वीडियो में।